कनाडा के ब्रिटिस कोलंबिया में 18 जून को प्रतिबंधित खालिस्तान टाइगर्स फोर्स के प्रमुक हरदीप सिंग निजर की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन टूडो ने इस हत्या में भारत सरकार के सनलिप्तता का आरोप लगाया था, जिसके बाद दोनों देशों में तनाव चरम पर हैं। की गुर्पत वन्त सिंग पन्नु कैसे भारत के टुकड़े करना चाहता है, उसके प्लानिंग के पूरी खुफिया रिपोर्ट है। ने डोजियर के मुताबिक पन्नु पर पूरे देश में सूला केस दर्ज हैं। दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हर्याडा और उत्त्रा खडवे खालिस्तानी मुवमेंट को लेकर उस पर ये केस दर्ज किये गए हैं। ने डोजियर के अनुसार बटवारे के समय उनिस सो सैटालिस में पन्नु पाकिस्तान के पठान कोट से अम्रित सर आया था। उसने पंजाब यूनिवर्सिटी से लॉक डिगरी ली है और उसके मातापिता की मौत होती की है। पन्नु का भाई मगवंत सिंग बिदेश में रहता है। पन्नु अमेरिया में अलगावबादी ग्रूप सिक फॉर जस्टिस का प्रमुख है। और पंजाब को भारत से अलग करने की मांग करता रहता है। 7 जुलाई 2022 को ग्रिह मंत्राले ने उसे आतंकी घोशित कर दिया था। 3 जुलाई 2022 को लेकर कुछ 16 मामले अलग-लग राजियों में दर्ज है। उस पर पंजाब के सरहिंद में UAPA के तहत मामला दर्ज है। इस तरह उसे UAPA यानी की गैर कानूनिक गद्विधी रोक्ठाम अद्नियम के तहत कुल नो मामलों में आरोपी माना गया है। नए डोजियर के मुताबि वो इंडिया गेट पर खालिस्तानी जंडा फैराने वाले को 2.5 मिलियन US डालर देने की घोस्रा कर चुका है। उसने ऐसे पुलिस कर्मी को 1 मिलियन US डालर देने की घोस्रा की थी जो 15 अगस्त 2021 को लाल किले पर तिरंगा फैराने से रोके। इसके अलावां कई बार ओडियो वायस मैसेस भेज कर भारत की एकता और अखंडता को वो चुनौटी दे चुका है। पन्नू, पंजाब, दिल्ली, उत्राखन, हिमाचल प्रदेश और हर्याना में अपने गुर्गों के जरिये खालिस्तानी पोश्टर और जंडे लगवाने की कई बार कोशिश कर चुका है। आपको बता दें कि भारत और कनाडा की बीज खालिस्तानी आतंकियों को लिकर तनातनी चल रही है। चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। आमारुजाला, निश्पक्ष, निर्भी, निरंतर